आज जब भारत के information and broadcasting minister Ashwini Vaishnaw ने यूपीएस यानी unified pension scheme की घोषणा की, तब से लेके अब तक यह न्यूज़ जो है पूरे भारतवर्ष में फैल चुकी है, खास करके केंद्रीय कर्मचारियों के बीच, क्योंकि जिस तरीके से पूरे भारतवर्ष के केंद्रीय कर्मचारी जो है एनपीएस का विरोध पिछले पंद्रह बीस सालों से कर रहे थे और ओपीएस की मांग कर रहे थे, उनके लिए यूपीएस जो है एक आशा की किरण बन के आया है। तो इस वीडियो में आपको ये जानकारी मिलने वाली है कि आखिरकार ये यूपीएस होता क्या है और यूपीएस जो है एनपीएस से कैसे अलग है और ओपीएस की क्या क्या सुविधाएं जो है आपको यूपीएस में मिलने वाली है। यानी यूपीएस, ओपीएस और एनपीएस, ये तीनों में सिमिलरिटी और डिफरेंसेज आपको सारी जानकारी मिलने वाली इस वीडियो में। तो बने रहिए हमारे साथ। और अभी तक आपने अगर हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर प्रेस कर लें, ताकि इसी प्रकार की सारी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे ऑन टाइम। भले ही आज अश्विनी वैष्णव के द्वारा इस स्कीम की घोषणा की गई है, परंतु यह स्कीम जो होगा एक अप्रैल दो हज़ार पच्चीस से लागू होगा। हालांकि यह स्कीम जो है दो हज़ार चार से लेकर दो हज़ार चौबीस तक ज्वाइन किए या फिर रिटायर हुए सभी एम्प्लॉयज़ पे प्रॉपर रूप से लागू होगा। ऐसा नहीं है कि दो हज़ार पच्चीस के बाद के एम्प्लॉयज़ पे लागू होगा, सभी एम्प्लॉयज़ के लिए बराबर लागू होगा। अब आते हैं इसकी समानता पे, तो यूपीएस और एनपीएस में एक समानता है, दोनों जो है कंट्रीब्यूटरी फंड है। दोनों कंट्रीब्यूटरी फंड करने का मतलब कि दोनों स्कीम्स में एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन जाएगा। एनपीएस में अभी तक क्या था कि दस परसेंट पैसा एम्प्लॉय का कटता था हर एक महीने, जो उनका बेसिक प्लस डीए का जो सम होता था उसका दस परसेंट पैसा हर महीने कटता था। यूपीएस में भी यही है, पर अंतर कैसे भाई, एनपीएस में चौदह परसेंट गवर्नमेंट का कंट्रीब्यूशन होता था, यानी एम्प्लॉय का दस परसेंट कटता था, चौदह परसेंट सरकार मिलाती थी। यूपीएस में क्या होगा कि एम्प्लॉय का दस परसेंट कटेगा और साढ़े अट्ठारह percent eighteen point five percent पैसा सरकार का कंट्रीब्यूशन में जाएगा।
यूपीएस में एनपीएस के मुकाबले एक चीज़ बढ़िया दी गई है और वो दी गई है फिफ्टी परसेंट एश्योर्ड पेंशन, जो कि एनपीएस में उपलब्ध नहीं था। एनपीएस में केंद्रीय कर्मचारियों को मार्केट के भरोसे छोड़ दिया जाता था, जिस जिसके कारण केंद्रीय कर्मचारियों के जो भविष्य पे जो था ना खतरा मंडरा रहा था। परंतु इस बार सरकार ने इस बात को समझा है और इनको फिफ्टी परसेंट एश्योर्ड पेंशन देने का वादा किया है यूपीएस के माध्यम से। परंतु इसमें भी एक दिक्कत है। इसमें दिक्कत क्या है कि आपको आपका सर्विस लेंथ है वो पच्चीस साल होना मांगता है, कम से कम पच्चीस साल आपका सर्विस लेंथ होना चाहिए। अगर आपका सर्विस लेंथ पच्चीस साल से कम है तो उसी रेशियो में आपका पेंशन भी जो है घटेगा। अगर आपका सर्विस लेंथ दस साल से पच्चीस साल के बीच में है तो उसी रेशियो में आपका जो पेंशन है वो घटने वाला है। इसके अलावा जो खासियत इसमें दी गई है यूपीएस में वो है family pen assured family pension. अगर आपकी मौत हो जाती है पच्चीस साल सर्विस होने के बाद तो आपके फैमिली को, आपकी पत्नी को, आपकी वाइफ को साठ परसेंट आपका जो पेंशन बनता है उस समय उसका साठ परसेंट आपकी पत्नी को दिया जाएगा। एक चीज़ जो इसमें और अच्छी जोड़ी गई है वो ये है कि अगर आपका सर्विस लेंथ मिनिमम दस साल हो जाता है तो मिनिमम आपको दस हज़ार रुपये पेंशन दिए जाएंगे, जो कि एनपीएस में नहीं था। एनपीएस में आपका ऐसा कोई प्रावधान नहीं था। इसमें सबसे अच्छी बात और ये कि आपको पेंशन के साथ साथ डीए भी दिया जाएगा।
डी ए एन पी एस से तो बिल्कुल विलुप्त कर दिया गया था और यू पी एस में डी ए का इम्प्लीमेंट किया, डी ए को इम्प्लीमेंट किया गया सरकार के द्वारा, जो कि एक अच्छी चीज़ है। कम से कम जो ये देखिए ओ पी एस का बराबरी तो नहीं करने वाला है यू पी एस, ये तो नॉर्मल सी बात है, ये आपको भी पता है, हमें भी पता है, सबको पता है कि ओ पी एस का बराबरी यू पी एस हो एन पी एस हो कोई नहीं कर सकता है। परंतु एन पी एस के मुकाबले यू पी एस में बहुत सारी चीज़ें अच्छी दी गई है। आपको क्या लगता है कि सरकार के द्वारा जो ये यू पी एस लॉन्च किया गया है यह केंद्रीय कर्मचारियों को कितना हद तक खुश रख पाएगी या नहीं? आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।
अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा और हेल्पफुल लगा तो वीडियो को जाने से पहले लाइक ज़रूर कर दें और हो सके तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर किया करें, क्योंकि आपका हर एक लाइक और हर एक शेयर हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अभी तक आपने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर प्रेस कर लें, ताकि इसी प्रकार की सारी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे ऑन टाइम। धन्यवाद।